नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel all exam guide Guru पर। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपके लिए इतिहास के 5000 क्वेश्चंस का पार्ट टू लेकर आया हूं। पार्ट वन की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बेस्ट वीडियो के नाम से दे दी है, आप उस लिंक पर क्लिक करके देख सकते हैं। दोस्तों, आने वाले एग्जाम में 2019-20 में बहुत से एग्जाम होने हैं और इतिहास हम सभी जानते हैं बनती तो है लेकिन आती नहीं है। तो चलिए एक बार रिवीजन कर लीजिए, शायद आपको क्वेश्चन बन भी जाए, अगर ना बने तो नोट्स बन जाएंगे। वीडियो पर कमेंट जरूर करिएगा वीडियो आपको कैसा लगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, दिल्ली के किस सुल्तान ने अपने सिक्के में खलीफा शब्द हटाया था? सिक्के से खलीफा शब्द हटाया था तो मोहम्मद बिन तुगलक इसका सही उत्तर हो जाएगा। पुरंदर के घेर में तोपखानों के अधिकारी के रूप में किस विदेशी यात्री ने भाग लिया था? तो मनुची नाम के विदेशी यात्री ने भाग लिया था। प्रसिद्ध चित्रकार दसवंत के चित्र कहाँ मिलते हैं? तो रज्मनामा में उसके चित्र मिलते हैं। संसार अस्थिर है, क्षणिक है, क्षण भंगुर के वाद से ज्ञात होने वाली इस विचार को सर्वप्रथम किसने प्रस्तुत किया था? तो महात्मा बुद्ध ने प्रस्तुत किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मृगदाब जिसे हम सारनाथ के नाम से जानते हैं, बुद्ध द्वारा दिया गया प्रथम उपदेश किस नाम से जाना जाता है? तो धर्मचक्र प्रवर्तन के नाम से जाना जाता है। अयोध्या में स्थित बाबरी मस्जिद का निर्माण किसने कराया था? तो मीर बांकी ने बाबरी मस्जिद का निर्माण कराया था। टोडरमल ने किस क्षेत्र में योगदान के लिए ख्याति अर्जित की थी? तो भू राजस्व प्रबंधन के क्षेत्र में टोडरमल ने योगदान के लिए ख्याति अर्जित की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मुगल शासक का मकबरा भारत में नहीं है। कौन सा मुगल शासक है जिसका मकबरा भारत में नहीं है? तो लाहौर में है, पाकिस्तान में जहांगीर का मकबरा। मोहम्मद बिन कासिम द्वारा सिंध की विजय कब हुई थी? तो 712 ईस्वी में हुई थी। महमूद गजनवी का दरबारी इतिहासकार कौन था? तो उतवी नाम का दरबारी इतिहासकार था महमूद गजनवी का। पुलकेशिन द्वितीय की राजधानी कहां पर थी? तो वातापी इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, मोहम्मद गौरी के किस दास ने बंगाल व बिहार पर विजय प्राप्त की थी? तो मोहम्मद बिन बख्तियार खिलजी ने बंगाल व बिहार पर विजय प्राप्त की थी। आंध्र प्रदेश का सातवाहन वंश का वह कौन सा शासक था जिसने अपने जिसने वेंक वेणकंटक स्वामी वेणकंटक स्वामी की उपाधि धारण की थी? तो गौतमी गौतमी पुत्र सतकर्णी नाम से जो शासक था उसने वेणकंटक स्वामी की उपाधि धारण की थी। हर्ष के शासनकाल में भूमि कर कृषि उत्पाद का कितना भाग वसूला जाता था? तो एक बटे छह भाग वसूला जाता था। सिंधु घाटी सभ्यता की किस स्थल से प्राक सैंधव संस्कृति की सबसे महत्वपूर्ण उपलब्धि एक जुते हुए खेत का साक्ष्य मिलता है? तो कालीबंगा जो कि राजस्थान में है, यहां से साक्ष्य मिलता है। किस मंदिर में शिखर का सबसे पहला उदाहरण मिलता है? तो देवगढ़ का दशावतार मंदिर शिखर का सबसे पहला उदाहरण मिलता है। बौद्ध धर्म की किस संगति में बौद्ध धर्म दो भागों में अर्थात हीनयान और महायान में विभाजित हो गया था? तो चौथी संगति में विभाजित हो गया था।
चौथी संगति किसके शासनकाल में हुई थी? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। पाल वंश के किस शासक ने प्रसिद्ध विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना करवाई थी? तो धर्मपाल ने कराई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। गुप्त वंश का वह कौन सा शासक था जिसको देवराय तथा देवगुप्त के नाम से भी जाना जाता था? तो चंद्रगुप्त द्वितीय इसका सही उत्तर हो जाएगा। लोधी वंश के किस शासक ने भूमि के लिए एक प्रमाणिक पैमाना गजे सिकंदरी का प्रचलन करवाया था? तो सिकंदर शाह लोधी ने करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सल्तनत काल में सदका क्या था? तो सल्तनत काल में सदका एक प्रकार का धार्मिक कर था। सम्राट अकबर ने जैन धर्म के जैनाचार्य हरिविजय सूरी को क्या उपाधि प्रदान की थी? तो जगत गुरु की उपाधि प्रदान की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उस्ताद मंसूर तथा अबुल हसन किस मुगल शासक के श्रेष्ठ कलाकारी थे? तो जहांगीर इसका सही उत्तर हो जाएगा। होलकर ने अंग्रेजों से मंदसौर की संधि कब की थी? तो जनवरी 1818 में यह संधि की गई थी। Periplus of the Erythraean Sea में औरिकामेडु बंदरगाह को किस नाम से संबोधित किया गया है? तो पैडोक नाम के बंदरगाह से संबोधित किया गया है। अलाउद्दीन खिलजी द्वारा या अलाउद्दीन द्वारा निर्मित अलाई दरवाजा किस मस्जिद का प्रवेश द्वार है? तो कुतुब उल इस्लाम मस्जिद का प्रवेश द्वार है। अकबर के अल्पायु होने के कारण 1556 से 1560 तक मुगल साम्राज्य के शासन की जिम्मेदारी किसके हाथों हाथों में थी? तो बैरम खान इसका सही उत्तर हो जाएगा। अंतिम मुगल शासक कौन था? तो बहादुर शाह जफर था। बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली पहली महिला कौन थी? तो गौतमी नाम की महिला बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली पहली महिला थी। गौतमी जी का बुद्ध धर्म के जो गुरु हैं उनसे क्या रिलेशन पाया जाता है आप बताइए। श्रीमद् भागवत मतलब ये रिलेशन में लगती थी, आपको बताना है क्या मतलब इनका क्या रिलेशन था। श्रीमद् भगवत गीता किस धर्म का प्रधान ग्रंथ है? तो भागवत धर्म का प्रधान ग्रंथ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस सातवाहन नरेश ने गाथा सप्तशती नामक महत्वपूर्ण कृति की रचना की थी? तो हॉल नाम के सातवाहन नरेश ने गाथा सप्तशती नामक महत्वपूर्ण कृति की रचना की थी। किस राष्ट्रकूट शासक ने एलोरा के पर्वतों को कटवाकर प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण करवाया था? तो कृष्ण प्रथम इसका सही उत्तर हो जाएगा। चोल शासक किस धर्म के अनुयायी थे? तो शैव धर्म के अनुयायी थे चोल शासक। किस युद्ध को जीतने के पश्चात शेर शाह ने दिल्ली में अफगान सत्ता की स्थापना की थी? तो चौसा के युद्ध को जीतने के बाद शेर शाह ने दिल्ली में अफगान सत्ता की स्थापना की थी। आलमगीर टीला जो कि 1958 में पता लगा था, कहाँ स्थित है? तो उत्तर प्रदेश के मेरठ जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ऐहोल अभिलेख किस शासक से संबंधित है? तो पुलकेशिन द्वितीय से संबंधित है। तोल वकपियम किस युग की महान कृति है? तो संगम युग की महान कृति है।
इलाहाबाद स्तंभ लेख के रचनाकार कौन थे? तो हरिषेण इसका सही उत्तर हो जाएगा। किस मुगल शासक को शहो बेखबर के नाम से जाना जाता था? तो बहादुर शाह प्रथम को जाना जाता था। अंतिम मुगल बादशाह बहादुर शाह द्वितीय की मृत्यु कहां पर हुई थी? तो रंगून इसका सही उत्तर हो जाएगा। फोर्ट विलियम कहां पर स्थित है? तो कलकत्ता में स्थित है फोर्ट विलियम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। रणजीत सिंह और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच 1809 ईस्वी में कौन सी संधि स्थानांतरित हुई थी या हस्ताक्षरित हुई थी? तो अमृतसर की संधि इसका सही उत्तर हो जाएगा। सिंध विजय का श्रेय किस ब्रिटिश अधिकारी को जाता है? तो चार्ल्स नेपियर इसका सही उत्तर हो जाएगा। वैदिक राजाओं द्वारा अपनी प्रजा से वसूल किए जाने वाले कर या उपहार का नाम क्या था? तो उसे कहते थे बलि। संगम युग का ग्रंथ मणिमेकले किस धर्म की श्रेष्ठता प्रतिपादित करता है? तो बौद्ध धर्म की श्रेष्ठता प्रतिपादित करता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। भगवान बुद्ध के जीवन की किस घटना को महाभिनिष्क्रमण कहा जाता है? तो गृह त्याग को महाभिनिष्क्रमण के नाम से जाना जाता है। किस स्रोत के अनुसार अशोक ने अपनी वृद्धावस्था में राज सिंहासन का अपने पौत्र संप्रति के पक्ष में परित्याग कर दिया था? तो दिव्यावदान से इसका सही उत्तर हो जाएगा। चालीसा, चालीस अमीरों का समूह का जड़ मूल से किसने विनाश किया? तो बलबन ने विनाश किया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हैदराबाद नगर का संस्थापक कौन था? तो मोहम्मद अली कुतुब शाह या मोहम्मद कुली कुतुब शाह इसका सही उत्तर हो जाएगा। चांद बीबी का विवाह किस राज्य के मुगल सुल्तान के साथ हुआ था? तो बिहारपुर के अली आदिल शाह के साथ हुआ था। सुप्रसिद्ध कृति तबकात ए अकबरी की रचना किसने की थी? तो ख्वाजा मोइनुद्दीन अहमद ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सामवेद को गाने वाले विशेषज्ञ को क्या कहते हैं? तो उद्गाता इसका सही उत्तर हो जाएगा। जैन साहित्य को किस नाम से जाना जाता है? तो आगम नाम से जाना जाता है। अधिकांश विद्वानों ने, अधिकांश विद्वानों के अनुसार सिंधु घाटी सभ्यता निर्माता कौन थे? तो द्रविड़ इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। संगम काल में राजा के जन्मदिन को क्या कहते थे? तो पेरुनल कहा जाता था। याज्ञवल्क्य स्मृति टीका किसने लिखी है? तो विज्ञानेश्वर ने याज्ञवल्क्य स्मृति टीका लिखी है। कश्मीर का अकबर किसे कहा जाता था? तो जैनुलाब्दीन को कश्मीर का अकबर कहा जाता था। बाबर की आत्मकथा तुज्क ए बाबरी किस भाषा में लिखी गई है? तो तुर्की भाषा में लिखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल और बिहार की दीवानी किस मुगल सम्राट ने प्रदान की थी? तो शाह आलम द्वितीय के द्वारा ये दीवानी प्रदान की गई थी। ऋग्वेद में दस्यु शब्द किसके लिए आया है? तो अनाथ, सॉरी, अनार्यों के लिए आया है, जो आर्य नहीं थे। संगम युगीन साहित्य किस शैली में लिखा गया है? तो काव्य शैली में लिखा गया है। गौतम बुद्ध के जन्म के समय पाटलिपुत्र का सम्राट कौन था? तो बिंबिसार इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चंदावर का युद्ध किस किस के बीच हुआ था? मोहम्मद गौरी और जयचंद के बीच हुआ था। परमार वंश की राजधानी कहां पर थी? तो धारा नगरी में परमार वंश की राजधानी थी। महाबलीपुरम स्थित सात रथों का मंदिर का निर्माण किसने कराया था? तो नरसिंह वर्मन ने कराया था। तहकीक ए हिंद ग्रंथ की रचना किसने की थी? तो अल बरूनी के द्वारा की गई थी। दीवाने कोही की स्थापना किसने की थी? तो दीवाने कोही की स्थापना मोहम्मद तुगलक के द्वारा की गई थी। जफरनामा के नाम से इतिहास में क्या विख्यात हुआ? तो औरंगजेब को लिखा गया गुरु गोविंद सिंह का पत्र जफरनामा के नाम से इतिहास में विख्यात हुआ। आर्यों ने पूर्व की ओर प्रसार का अभिज्ञान कराने वाली अग्नि वैश्वानर तथा विदेध माधव की कथा का उल्लेख किस ग्रंथ में सर्वप्रथम किया है? तो शतपथ ब्राह्मण नामक ग्रंथ में किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ऋग्वेद में सबसे अधिकांश मंत्र, ऋग्वेद में सबसे अधिक मंत्र किस देवता की स्तुति में लिखे गए हैं? तो इंद्र की स्तुति में लिखे गए हैं। निषाद का सबसे पहला उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है? तो यजुर्वेद इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। खानवा के युद्ध में मेवाड़ को पराजित करने वाला शासक कौन था? तो बाबर इसका सही उत्तर हो जाएगा। लॉर्ड डलहौजी ने अपहरण की नीति अर्थात डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के अंतर्गत सर्वप्रथम किस राज्य को अंग्रेजी साम्राज्य के अधीन किया था? तो सतारा इसका सही उत्तर हो जाएगा। आपको बताना सतारा वर्तमान में भारत के किस राज्य में स्थित है, बताइए। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत में स्थानीय स्वशासन का प्रारंभ किसने किया था? तो लॉर्ड रिपन के द्वारा किया गया था। मध्यकालीन इतिहास का सर्वाधिक विवादास्पद शासक किसे माना जाता है? तो मोहम्मद तुगलक को माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मौर्य सम्राट अशोक के शासनकाल में प्रांतों की संख्या पांच थी। तक्षशिला किस प्रांत की राजधानी थी? तो तक्षशिला जो है उत्तरापथ की राजधानी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। अजंता की कौन सी गुफा सर्वाधिक प्राचीन है जिसमें 16 बौद्ध उपासकों को स्तूप की तरफ आगे बढ़ते हुए चित्रित किया गया है? तो गुफा संख्या 9 इसका सही उत्तर हो जाएगा। अजंता एलोरा की गुफाएं भारत के किस राज्य में है बताइए। गुप्त प्रशासन में गज सेना का अध्यक्ष किसे कहा जाता था? तो महापीलुपति को कहा जाता था। बराह मिहिर द्वारा रचित बृहत संहिता में चालुक्य वंश को किस जाति का माना गया है? तो शूलिक जाति का माना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। राष्ट्रकूट राजवंश के चोल लेखों में किस राजा को शुग मतावर्त अर्थात करों को हटाने वाला कहा गया है? तो कुलोत्तुंग प्रथम को कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। गुलाम वंश का शासक अलाउद्दीन मसूद शाह किस परिवार से संबंधित था? तो इल्तुतमिश के परिवार से संबंधित था। सल्तनत काल में विद्वानों एवं धार्मिक लोगों को प्रदान की जाने वाली धार्मिक या आर्थिक सहायता क्या कहलाती थी? तो इददार कहा जाता था, इदरार। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अकबर ने पंद्रह में मेड़ता पर सरफुद्दीन के नेतृत्व में विजय प्राप्त की। वहां का शासक कौन था? तो वहां का शासक जयमल था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
एंग्लो इंडियन हिंदू एसोसिएशन की स्थापना किसने की थी? तो हेनरी विवियन डेरोजियो के द्वारा की गई थी। महात्मा बुद्ध की मृत्यु के बाद उनके शरीर के अवशेषों पर कितने स्तूपों का निर्माण किया गया? तो आठ स्तूपों का निर्माण किया गया। गुप्तोत्तर काल में राजा द्वारा प्रदत्त भूमि अनुदानों के आज्ञा पत्र क्या कहलाते थे? तो उनको शासन पत्र कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस इमारत को ताजमहल की फूहड़ नकल माना जाता है? तो बीबी का मकबरा इसका सही उत्तर हो जाएगा। हुजूर दफ्तर क्या था? तो हुजूर दफ्तर पुणे में पेशवा का सचिवालय कहलाता था। लिंगायत संप्रदाय के अनुयायी किस देवता के उपासक थे? तो शिव के उपासक थे उपासक थे। दीवान ईशा का क्या तात्पर्य है या क्या कार्य हुआ करता था? तो पत्र व्यवहार करना, एक प्रकार से डाकिए का काम करना। दिल्ली सल्तनत का वह कौन सा सुल्तान था जिसने एक अकाल संहिता तैयार की थी? तो मोहम्मद बिन तुगलक इसका सही उत्तर हो जाएगा। लोहगढ़ का किला किसने बनवाया था? तो मुगल लोहगढ़ का किला किसने बनवाया था? तो गुरु गोविंद सिंह के द्वारा लोहगढ़ का किला बनवाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कश्मीर के मार्तंड मंदिर का संस्थापक कौन था? तो ललितादित्य मुक्तापीठ इसका सही उत्तर हो जाएगा। ऋग्वेद में किस अपराध का सबसे अधिक उल्लेख है? तो पशु चोरी इसका सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर वैदिक काल में शासन व्यवस्था का सामान्य रूप क्या था? तो राजतंत्र इसका सही उत्तर हो जाएगा। मौर्य वंश का कौन सा शासक वृद्धावस्था में जैन संत भद्रबाहु के साथ दक्षिण चला गया था? तो चंद्रगुप्त मौर्य इसका राइट आंसर हो जाएगा। गुप्तोत्तरकालीन भूमि व्यवस्था के विरोध अथवा विद्रोह स्वरूप किस धार्मिक संप्रदाय का उदय हुआ था? तो लिंगायत संप्रदाय का उदय हुआ था। मनु एवं याज्ञवल्क्य स्मृतियों में स्त्रियों को किसके समतुल्य माना गया है? तो शूद्रों के समतुल्य माना गया है। महमूद गजनवी ने भारत पर प्रथम और अंतिम आक्रमण कब किए थे? तो पहला आक्रमण 1000 ईस्वी और अंतिम आक्रमण 1027 ईस्वी में किया था। राष्ट्रकूट किस राजवंश का उत्तराधिकारी राजवंश था? तो वाकाटक राजवंश का उत्तराधिकारी वंश राष्ट्रकूट वंश था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मीर कासिम ने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से कहां स्थानांतरित कर दी थी? तो मुंगेर स्थापित कर दी थी। चोल शासक किस मत के संरक्षक थे? तो शैव मत के संरक्षक थे। चित्तौड़ अभियान के दौरान एक फारसी इतिहास अलाउद्दीन खिलजी के साथ गया था, वह कौन सा था? तो वह था अमीर खुसरो। हड़प्पा संस्कृति में घोड़े की अस्थियां किस स्थान से प्राप्त हुई हैं? तो घोड़े की अस्थियां जो हैं सुरकोट्टा स्थान से प्राप्त हुई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आपसे पूछा गया है संगम युग में रचित ग्रंथ तौल तौलक्कापियम का विषय क्या था? तो तमिल व्याकरण थी तौलक्कापियम का विषय। जूनागढ़ स्थित सुदर्शन झील का निर्माण किसने करवाया था? तो चंद्रगुप्त मौर्य ने करवाया था। मिस्र के शासक टोमेली ने टोलेमी ने डायोनियस को दूत बनाकर भारत के किस शासक के पास भेजा था? तो बिंदुसार के पास भेजा था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अभिलेखों में देवाना प्रिय तथा प्रियदर्शी नाम से किस शासक को जाना जाता है? तो अशोक को जाना जाता है। किस बौद्ध भिक्षु के प्रभाव में अशोक का धर्म परिवर्तन हुआ? तो उपगुप्त के प्रभाव से अशोक का धर्म परिवर्तन हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इस्लामी स्थापत्य कला का सर्वाधिक बहुमूल्य रत्न समझे जाने वाले अलाई दरवाजे का निर्माण किसने करवाया था? तो अलाउद्दीन खिलजी ने करवाया था। बंगाल के किस नवाब ने अपनी राजधानी ढाका से मुर्शिदाबाद स्थानांतरित की थी? तो नवाब मुर्शिद कुली खान ने की थी। प्रसिद्ध कोणार्क मंदिर किस देवता के लिए समर्पित है? तो सूर्य के लिए समर्पित है। हड़प्पा कालीन सभ्यता मानव इतिहास के किस युग से संबंधित है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? कांस, कांस्य और तांबे के युग से संबंधित है। चलिए अच्छा ये बताइए कि हड़प्पा कालीन सभ्यता का लोथल जो बंदरगाह था वर्तमान में भारत के किस राज्य में है लोथल? ये आपका सरप्राइज क्वेश्चन है। और ये हैं आपके history के कुछ क्वेश्चंस। इसका नेक्स्ट पार्ट मैं आपको फिर से प्रोवाइड कराऊंगा क्योंकि history के क्वेश्चन एकदम से ज़्यादा लेंदी हो जाएंगे। तो कैसा लगा वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। इससे पहले जो भी मैंने वीडियो बनाए हैं लगभग 374, 375 वीडियो हैं, उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में बेस्ट वीडियो के नाम से दे दी है, उस पर क्लिक करके आप इससे पहले वाले वीडियोस भी देख सकते हैं। चैनल पर लाइव क्लास होती है तो आप लाइव क्लास भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके लिए चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा। वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा अच्छा लगा हो तो, और शेयर ज़रूर करिएगा अपने ग्रुप्स में, जिससे और भी स्टूडेंट history पढ़ पाएँ। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।